दोस्तों नमस्कार, मैं umesh_kumar_kushwaha। बिल्कुल सवेरे का टाइम है, हालांकि सुबह हो गया है और अभी सभी बकरियां बाड़े में बैठी हुई है। जैसा कि आप देख रहे हैं बाहर में आए, बिल्कुल धुंध पड़ रहा है, बिल्कुल धुंध पड़ रहा है, ठंड का मौसम है और इस धुंध में हम बकरियों को बाहर निकाल नहीं सकते। बाहर निकालेंगे सर्दी का असर हो जाएगा, बकरी को निमोनिया वगैरह हो सकता है, ठंड लग सकता है। लेकिन बकरी जहाँ बैठी हुई है बाड़े में, अगर लगातार वहाँ हम रखते हैं तो भी वहाँ वो पेशाब करके गीला कर देगी। तो हम तीन भाग में बाड़ा बनाए हैं, तो उसका फ़ायदा किस तरीक़ा से उठाते हैं, जैसा कि आप देखिए, जो भी बकरियाँ और बच्चे हैं इन्हें हम छोड़ देंगे और देखिए आगे यहाँ से आते हैं और सभी को इसी तरीक़ा से हमें करना है कि ये गेट हमने बनाया है इसे हम बंद कर देंगे और बीच में खोल करके इस तरीक़ा से इन्हें बाहर करेंगे। चलो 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 चलो। और आप देखेंगे कि बाहर जाने के बाद ये बीच के एरिया में ही पेशाब कर लेंगे। तो इससे क्या होता है, ये मेरा बीच का एरिया सूखा सूखा सा रह जाता है। ये थोड़ा जल्दी रख करना पड़ता है, फुर्ती करना पड़ता है। अगर आप फुर्ती नहीं करेंगे तो बकरियां अंदर ही पेशाब कर लेगी। और चलो चलो चलो, इस तरीका से सबको हम निकालेंगे। तो देखिए बाहर बकरी जैसे ही बाहर आएगी और बाहर के एरिया में जब तक बाहर धूप ना निकल जाए, मैं बीच के एरिया में ही रखूंगा। चलो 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 चलो, सबको हमने निकाल दिया है और बाहर बकरी पेशाब कर रही है। इधर आ, इधर देखिए सभी को हमने निकाल दिया है और बहुत सारा वीडियो में आप देख पा रहे होंगे कि बकरियां पेशाब कर रही है। तो तीन एरिया में यदि आप बना के रखते हैं तो आपको ये फायदा होता है कि मौसम अगर बाहर बहुत ज़्यादा खराब है तो बीच के एरिया में बकरियों को आप रख सकते हैं। सवेरे का टाइम है और इस समय मैं एकदम शांत रहता हूँ, आवाज़ नहीं करता। आज वीडियो बनाना था तो मैं बोल रहा हूँ और मेरे आवाज़ सुनकर सब बच्चे जो केज के ऊपर आप देख रहे होंगे, जाली के ऊपर बच्चे ढक के रखे गए हैं, उन्होंने शोर मचाना शुरू कर दिया। तो बाड़े में ऐसा जनरली मैं कुछ बोलता नहीं हूँ, इस समय चुपचाप आता हूँ, इस तरीके से बकरियों को निकाल देता हूँ और सभी बकरियाँ बाहर आने के बाद घूमती टहलती और पेशाब कर लेती है और अंदर के एरिया गीला होने से बचता है, क्योंकि पता नहीं ठंड कितने दिन रहे और मुझे कितने दिन इसी तरीका से करना पड़ेगा। छोटे जो बच्चे हैं उनके लिए अलग से व्यवस्था मैं रखता हूं कि बीच में भी खाना दे दिया हूं, बाहर निकले हैं और इन्होंने खाना खाना शुरू कर दिया, ताकि ये कुपोषण से बचें, कुपोषित ना हो, सर्वाइव करें। तो ये area by block by block अलग एरिया बनाया गया है, जिससे फायदा है कि हम जो छोटे बच्चे हैं जिन्होंने अभी खाना पकड़ा है उन्हें हम खाना भी खिला सकते हैं। अगर बहुत ज़्यादा ठंड हो, हो सकता है ठंड के दिनों में दिन दिन भर कोहरा लगा रहे, तो पूरे दिन बकरियों को हम इस तरीका से ही बीच में रख सकते हैं और बीच में ट्रे जो बाहर हमने रखा है वो बीच में लाकर बकरियों को हम खिला सकते हैं। देखिए बकरी पेशाब कर रही है इस तरीका से, नीचे देखिए सभी जगह पेशाब बकरी की है, मैगनी की है और पेशाब की ना, तो ये बीच का एरिया में आके पेशाब कर ली तो अंदर का एरिया मेरा सुरक्षित बच गया। यानी कितना भी ठंडा पड़ेगा, कितना दिन का भी ठंडा का ये मौसम रहे या बरसात का मौसम हो, तो हम आसानी से बकरी पालन कर पाएंगे। और बीच में बकरियां आ गई तो बाहर का जो ठंड है, जो बाहर का ओस बिल्कुल जो बाहर पड़ रहा है, ठंडापन है, उससे बकरियों का बचाव हो जाएगा। तो दोस्तों यदि बकरी पालन में आप सोच समझ के फार्मिंग में बाड़ा बनाते हैं, सोच समझ कर फार्मिंग कर रहे हैं और बाड़ा आपने सोच कर बनाया है, तो सफलतापूर्वक बकरी पालन कर पाएंगे। पेशाब कर रही है, मैं पेशाब कर रही है पेशाब कर रही है इसलिए बताया कि देखिए लगभग सभी बकरियों ने पेशाब किया है और सभी जगह गीला गीला हो गया है। और अगर अंदर से मैं इधर नहीं निकालता नौ दस बजे तक, चूंकि दस बजे से पहले तो बाहर निकालने का सवाल ही नहीं है इस ठंड में, तो दस बजे तक अंदर बिल्कुल एक गीला कर देते और कल फिर मैं क्या करता, तो इसी तरीका से धीरे धीरे वो गीला होते चला जाता और मुसीबत आता। तो आप इस तरीका से अगर बाड़ा बनाते हैं और इस तरीका से अपने आपको ढाले हुए हैं, एक्टिव हैं, तो आप सफलतापूर्वक बकरी पालन कर पाएंगे। आप नौ दस बजे तक अगर बाड़े में बकरियों को अंदर ही छोड़ देते हैं और तो अंदर पेशाब करके वो गीला कर देगी, फिर दिक्कत आपको आएगा, उसका जो अमोनिया गैस होगा उससे बीमारी होगा। आप देख रहे हैं कि तिरपाल को कवर किया गया है लेकिन पूरी तरह से कवर नहीं है, ऊपर का एरिया भी खुला हुआ है और जहां तहां से ये हटा के रखा गया है। देखिए बाहर बिल्कुल कितना धुंध पड़ रहा है, फिर भी हमने हटाकर रखा है ताकि जो हवा का आदान प्रदान होता रहे और जो अमोनिया गैस है उसका घनत्व बाड़े में बहुत ज़्यादा ना हो। बहुत ज़्यादा कवर करते हैं तो भी आपका बीमारी का खतरा होता है बकरियों के बीच में। तो बकरी पालन में इतना तो जरूर आपको समझ लेना है कि बकरी बीमार ठंड से उतना नहीं होगी जितना अमोनिया गैस से होगी। हाँ, ठंड से बचाव करने हैं तो उसका ये तरीका है कि हल्का पल्ली आगे से कवर कर दें, बकरियों को नमी मुक्त रखें, सौ दो सौ वाट का जहां तहां बल्ब जला दें ताकि अंदर का एक टेम्परेचर सामान्य रूप से कुछ हद तक सही रहे। बकरियों कुछ भी नहीं होगा, किसी भी बकरी के शरीर पर एक बोरी पल्ली नहीं बांधा गया है, फिर भी बकरियां स्वस्थ है, कहीं से कोई बीमार नहीं है, कहीं से कोई जाड़े का असर नहीं है। तो दोस्तों यही बताना था, इसलिए आज मैं सवेरे यहाँ आया और मैं सोचा कि सवेरे किस तरीका से बकरियों को बाहर निकालता हूँ उसका भी वीडियो आप लोग के बीच में एक डालूं कि बकरी को किस तरीका से लंबे समय तक खराब मौसम में भी सुरक्षित बाड़ा आप रख सकते हैं, सफलतापूर्वक बकरी पालन कर सकते हैं। दोस्तों बहुत कुछ सीखना होता है। अगर आप चाहते हैं कि सब कुछ सीख के और टेंशन फ्री होकर बकरी पालन करें, किसी तरीका का दिक्कत ना हो, तो चल रहे नंबर पर व्हाट्सअप करके घर बैठे इस कड़ाके के ठंड में भी ट्रेनिंग ले सकते हैं, या फिर आप चाहें तो मेरे पास आके भी ट्रेनिंग ले सकते हैं। बहुत जल्दी बैच स्टार्ट होने वाले हैं, लोग बुकिंग करा रहे हैं, तो या तो घर बैठे ट्रेनिंग या फिर आके भी ट्रेनिंग ले सकते हैं। जानकर बकरी पालन करें, सफलतापूर्वक बकरी पालन करें। बकरी पालन एक कमाने वाला व्यवसाय है उनके लिए जो जानते हैं, और जो नहीं जानते हैं वो मेहनत करके बकरियों को तो ला ले आते हैं, प्रजनन भी कराते हैं, बच्चे भी बकरी देती है और बच्चे लोग बचा नहीं पाते। तो बच्चे बचाने का मैंने लगातार बहुत सारे वीडियो डाले हैं और ठंड में बकरियों को कैसे रखें इसका वीडियो मैं लगातार आप लोग के बीच में दे रहा हूं। तो दोस्तों इसी तरीका से बकरी पालन करें। बिल्कुल बहुत ज्यादा ठंड हो तो बकरियों को डायरेक्ट बाहर ना निकालें। जब बाहर ओस कम हो जाए, शीतलता कम हो जाए तो बकरियों को बाहर निकालें, और उसके बीच में बकरियां बहुत ज्यादा बाड़े के अंदर गीला ना कर दे, उसके लिए अगर दो विभाग बनाए हैं तो अंदर का विभाग से बीच के विभाग में लाके बकरियों को पेशाब करने का मौका दें और अंदर का एरिया सूखा सूखा रखें। जैसे कि आप देख रहे हैं कि जो रात में इक्का दुक्का जगह पेशाब की है बस उतना ही है और बिल्कुल एरिया सूखा सूखा है। लकड़ी का तख्ता लगा हुआ है, उस पर बकरी ने मैगनी रात भर में किया है। अभी सभी तख्ते को ऊपर उठाया जाएगा, नीचे झाड़ू लगा दिया जाएगा, बिल्कुल साफ कर दिया जाएगा और कल के लिए फिर से रेडी हो जाएंगे। तो इसी तरीका से बकरी पालन हो रहा है। चाहे ये ठंड एक लिमिट है कि कितना दिन रहेगा, लेकिन अगर बहुत ज्यादा दिन का भी ऐसा माहौल बने या फिर बरसात के दिनों में भी सेम यही सिचुएशन होता है, तो फिर इसी तरीका से यही प्रक्रिया अपना के सफलतापूर्वक बकरियों को बचाया जाता है। कि तीन विभाग में मैंने बाड़ा बनाया, कि बाहर है, बीच का और अंदर का एरिया। तो जैसा कि देख रहे हैं कि बाहर बहुत कुहासा है, ठंड का दिन है, फिर भी मैंने तिरपाल अब ऊपर कर दिया, इसीलिए क्योंकि मुझे ठंड से कोई दिक्कत नहीं, कोई डर नहीं, कोई परेशान नहीं, परेशानी नहीं है, क्योंकि बकरियां बिल्कुल बसा युक्त है। इन्हें मैं खाने में चीज़ें मिला मिला कर दे रहा हूं, जैसे सरसों का खल्ली, बैलेंस डाइट यानी जो बैलेंस फूड होता है सब चीज़ मिला के इसे मैं दे रहा हूँ। शरीर में कोई तरह की कमी नहीं है। हाँ, छोटे छोटी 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 बकरियाँ दिख रही है, बच्चे छोटे दिख रहे हैं। इसके पीछे कारण है कि मैं देसी ब्रीड पे काम करता हूँ, इसलिए हमारे यहाँ की प्रजातियाँ छोटी ही होती है। तो तीन विभाग में बनाने का ये फायदा है कि देखिए देखिए लकड़ी का तख्ता बिल्कुल इस तरीका से रात में लगा के रख दिया जाता है, जिसपे कि बच्चे बैठते हैं और बकरियां बैठती हैं। तो पूरा मैगनी किया हुआ है और इस समय मैं पूरे में झाड़ू लगाऊंगा और झाड़ू एकदम टाइम से आप लगाएं। और यदि आप मालिक हैं और ये सोचते हैं कि मैं अपना काम स्वयं नहीं करूंगा, दूसरे के भरोसे रखूं रहूंगा, तो इतना एक्टिव कोई हो ही नहीं सकता जो इस तरीका से मैं बता रहा हूं वीडियो में। और लगभग छह सौ वीडियो मैंने चैनल पे अपलोड किया है और सब में मैंने चर्चा किया है कि किस तरीका से काम करना चाहिए, तो कोई दूसरा व्यक्ति आपके लिए इतना नहीं कर सकता। तो ठंड के दिन में बीच में निकालने से है कि बकरियां बीच में ही पेशाब कर रही है, तो अंदर का एरिया एक हद तक मेरा सूखा सूखा रहेगा। और बहुत दिन से लगातार ठंड पड़ रहा है तो अंदर का एरिया में कुछ नमी है, लेकिन उतना भी नमी नहीं है जिससे कि मुझे बहुत ज़्यादा नुकसान हो। तो ये प्रतिदिन का काम है कि बकरियों को बीच में निकाल दिए, और नहीं तो बकरियां बीच में रहेगी और बीच में ही खाना पीना इनका होगा और अंदर का एरिया को इस समय साफ कर दिया जाएगा। तो बाड़े में जितना जल्दी आप सफाई करते हैं और गंदगी मुक्त कर लेते हैं तो ही बकरी पालन में आप सफल हो पाते हैं। तो देखिए, लकड़ी का तख्ता लगाने से ये फायदा है, और भारी भारी मैंने नहीं, बिल्कुल हल्का हल्का तख्ते लगाए हैं ताकि इसे मैं या मेरा सहयोगी कोई भी इसे आसानी से सफाई कर ले। और बहुत सारे वीडियो में आपने ये भी सवाल किया है कि इस तरीका से ईंट लगाए हैं तो झाड़ू कैसे मारते हैं, झाड़ू कैसे लगाते हैं, तो वो भी आप देख पाएंगे कि देखिए इस तरीका से मैंने पटरा उठाया और जो भी रात में बकरी पेशाब कुछ की है तो ये पटरे के नीचे चला गया और बकरी हाइजेनिक रही, सूखी सूखी रही, कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखिए इस तरीका से झाड़ू लगा दिया जाता है। ये प्रतिदिन का काम है, कोई तरह का परेशानी मुझे नहीं होता। तो ये मैं पूरे बाड़े में इस तरीका से सफाई करूंगा, ये मेरा रोज प्रतिदिन का काम है। लेकिन मैं बस वीडियो के माध्यम से आप लोग के बीच में ये बोल, देखिए इस तरीका से हम पूरे बाड़े में सफाई करेंगे और ये साफ हो जाएगा। कई बार पूछते हैं कि जो बीच का गैप है उसमें आपने क्या डाला है। मैंने इसमें रेत डाला है बिना सीमेंट मिलाए। आप चाहें तो हल्का मात्रा में सीमेंट मिला के भी इसमें डाल सकते हैं। और ये रुखड़ापन रहने से बकरियों को एक, एक अपना प्राकृतिक माहौल प्रदान होता है, तो इसलिए मैंने इसको ढलैया नहीं किया या यानी सीमेंटेड नहीं किया। इसमें बकरियां आराम से रहती है और जो पेशाब करती है वो अंदर चला जाता है और पेशाब बकरी कम से कम इसके अंदर कर पाए, अंदर वाला एरिया में कर पाए, इसके लिए प्रक्रिया वो अपनाता हूँ जो पूरे वीडियो में मैंने भाषण दिया। तो दोस्तों इस टाइप से अगर बकरी आप पालन करते हैं तो किसी प्रकार का दिक्कत नहीं होगा, सफलतापूर्वक बकरी पालन आप कर पाते हैं। तो वीडियो में बताने का यही मकसद था कि आप ठंड में अगर अच्छी तरीका से बाड़ा बनाते हैं तो बकरियों को ठंड से बचाते हुए भी सफलतापूर्वक बकरी पालन कर पाएंगे। तो मुझे यहाँ से लेके वहाँ तक पूरे में सफाई करना है, तो मुझे एक घंटे के लगभग लग जाएगा पूरे सफाई करने में। उसके बाद बकरियों को बाहर निकालूंगा और बाहर बाहर का जो बीच का एरिया है उसको सफाई करूंगा। तो ये मेरा काम प्रतिदिन का है, ये चलते रहेगा। तो दोस्तों सफलतापूर्वक बकरी पालन करें, आपका नया साल बिल्कुल मंगलमय हो। जो भी आपने अपना पुराने साल में खोया, उम्मीद मैं करता हूं कि नए साल में आपको ना खोना पड़े, आपको मिले और आप सफलतापूर्वक सोच समझ के बकरी पालन करें। करते करते भी आप सीख सकते हैं, लेकिन तब तक बहुत बड़ा लॉस हो चुका होगा। लेकिन अगर आप सीख के करते हैं तो बहुत ही आप आगे तक जाएंगे। तो नमस्कार दोस्तों, प्रणाम, धन्यवाद।